नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं वेल्टरवेट चैंपियन Leon Edwards ने फाइनली बिलाल मोहम्मद का रिप्लाई दे दिया। तो जैसे मैंने अपनी कल की वीडियो में कवर किया था कि बिलाल मोहम्मद का कहना था कि ये मैटर जरा भी नहीं करेगा कि Leon Edwards उसके साथ फाइट करना चाहता है या फिर नहीं, क्योंकि उसको डायना वाइट से वर्ड मिल चुका है कि वही होगा जो नेक्स्ट टाइटल के लिए फाइट करेगा। और जिस वे से Leon Edwards और उसकी टीम उसे रिजेक्ट कर रही है, इससे पता लगता है कि वो और उसकी पूरी टीम अफ्रेड है। तो इसी चीज का रिप्लाई देते हुए Leon Edwards ने बिलाल मोहम्मद को ट्रोल किया और ये कहा कि बिलाल मोहम्मद को काम डाउन होने की जरूरत है, वो इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन में लीस्ट इंटिमिडेटिंग फाइटर है जिससे कोई भी डरेगा। बेसिकली जिसका मतलब है कि बिलाल मोहम्मद से कोई भी नहीं डरता। उसने ऑलरेडी UFC को बता दिया है कि वो जरा भी माइंड नहीं करेगा बिलाल मोहम्मद के साथ नेक्स्ट फाइट करने के लिए, क्योंकि बिलाल मोहम्मद सबसे इजी फाइट है। बिलाल मोहम्मद को ये चीज फिगर आउट करनी चाहिए कि क्यों लोग उसे सबसे ज्यादा हेट करते हैं। अब इसके बाद बिलाल मोहम्मद की बात करें तो रिसेंटली बिलाल मोहम्मद का भी इंटरव्यू आया जिधर उसका ये कहना था कि वो Leon Edwards को अब बहुत ज्यादा हेट करने लग पड़ा है और इसका रीजन ये है कि जिस सिचुएशन में वो अभी है, एग्जैक्टली सेम सिचुएशन में कुछ सालों पहले Leon Edwards था, बट वो इस चीज को इग्नोर ही करते रहा है। Leon Edwards nine fight winning streak पर था जब वो ये बोलने लग पड़ा कि वो डिजर्व करता है टाइटल शॉट के लिए फाइट करना, और ऐसे ही सेम सिचुएशन में वो है जिधर वो अभी टेन फाइट की विनिंग स्ट्रीक पर है, बट Leon Edwards उसके साथ फाइट करना नहीं चाहता। जब Leon Edwards के खुद के ऊपर आया तो वो बार बार ये बोल रहा था कि वो टाइटल शॉट को डिजर्व करता है, बट अब वो इस चीज को देख भी नहीं रहा कि सेम उसी की तरह वो भी अब टेन फाइट की विनिंग स्ट्रीक पर है और वो भी डिजर्व करता है टाइटल के लिए फाइट करना।
Honestly, that's what pisses me off the most about him, and that's what's making me dislike him the most is I'm on a 10-fight unbeaten streak. You were on a 10-fight unbeaten, you were on a 9-fight unbeaten streak uh, when you were waiting for your title shot, and you know how it feels like to get brushed off like that. Is this guy like, is he playing dumb or is he is he dumb? Because I'm not skipping a line. There's no line that I skipped. I took the, the stairs the whole way here. There was no elevator that I got to this top. There, I had to claw my way to where I am right now. I had to, you know, beg for the biggest fights. I had to fight for the biggest fights. I had to fight Gilbert Burns on three weeks' notice. There's nothing given to me. I had to earn everything I got, and I had to go the long way to get here. So the fact that you're trying to downplay me, the, the fact that you're trying to disrespect my resume, uh, that's what makes me the most angry about him.
मैं तो स्टार्टिंग से ही ये बात बोल रहा हूं और मैं अभी भी 100% इस बात से एग्री करता हूं कि Leon Edwards का जो नेक्स्ट ओपोनेंट होना चाहिए वो ना तो इस्लाम महाचेव होना चाहिए, ना तो शावकात राखमोनोव होना चाहिए, वो होना चाहिए बिलाल मोहम्मद। I know कि ये फाइट एक ज्यादा बड़ी फाइट नहीं होगी, ये पेपर व्यूज में ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी, but we can't deny the fact कि बिलाल मोहम्मद ही ऐसा फाइटर है जो राइटफुली डिजर्व करता है Leon Edwards के साथ नेक्स्ट फाइट करना। उसको सिर्फ इस बात पर इग्नोर नहीं कर सकते कि वो ज्यादा बड़ा स्टार नहीं है। और अब वैसे भी देखा जाए तो I think अब ये ऑलमोस्ट कंफर्म हो गया है कि Leon Edwards की नेक्स्ट फाइट बिलाल मोहम्मद के साथ ही रहने वाली है। शावकात राखमोनोव इंजर्ड है, इस्लाम महाचेव अपनी next fight light weight division में करेगा, तो बिलाल मोहम्मद के अलावा कोई फाइटर ही नहीं बचा जिसके साथ Leon Edwards की नेक्स्ट फाइट हो सकती है।
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं UFC 300 के बारे में। तो UFC 300 को लेकर जो भी डाना वाइट ने अनाउंसमेंट की है उसकी मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं, तो please make sure to watch it. But इसके अलावा अगर बात करें तो UFC 300 में जो सबसे बड़ा फाइटर हो सकता है यानी कि Conor McGregor, उसने रिसेंटली एक फोटो डाली है जिसमें हम देख सकते हैं कि Conor McGregor अपने रिटर्न से पहले प्रॉपर ट्रेनिंग कैंप में जाने वाला है। इस फोटो में हम ये भी देख सकते हैं कि कॉनर ने लिखा है ट्रिपल चैंप, तो अब इसका मतलब ये है कि मोस्ट लाइकली जो उसकी माइकल चैंडलर के साथ फाइट होगी वो फाइट होगी 170 पाउंड्स वेल्टरवेट डिवीजन में। I think Conor next year के स्टार्टिंग में अपने ट्रेनिंग कैंप को स्टार्ट कर देगा। और अगर UFC 300 की टाइमिंग को देखें तो ये कार्ड होने वाला है थर्टीन अप्रैल को और ये परफेक्टली अलाइन कर रहा है Conor McGregor के ट्रेनिंग कैंप से। और अब मुझे तो चांसेस लग रहे हैं कि UFC 300 में Conor McGregor फाइट करेगा। अब कॉनर की बात लगी है तो कॉनर का ओपोनेंट जो अभी तक ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ है यानी कि माइकल चैंडलर, जो I hope so कि उसकी नेक्स्ट फाइट कॉनर के साथ ही होगी, वरना माइकल चैंडलर तो पागल हो जाएगा। बट एनीवेज इस वीडियो में बात करते हैं माइकल चैंडलर की रिसेंट ट्रेनिंग वीडियो के बारे में। तो इस वीडियो में हम देख सकते हैं कि माइकल चैंडलर जू जित्सु की ट्रेनिंग कर रहा है, जिधर एक क्वेश्चन इस वीडियो को देखने के बाद मेरे मन में आ रहा है कि क्या इसकी माइकल चैंडलर को जरूरत भी पड़ेगी। I don't think so कि माइकल चैंडलर कॉनर के साथ ग्राउंड फाइट करेगा, ये मोस्टली फाइट स्टैंडिंग रहेगी। बट अगर माइकल चैंडलर हर्ट हो जाता है जैसे कि वो जस्टिन गेची या फिर डस्टिन पोरियर की फाइट में हुआ था, तो उसी केस में मुझे लगता है कि माइकल चैंडलर कॉनर के साथ ग्रैपलिंग करेगा। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं light heavyweight champion Alex Pereira और उसकी रीसेंट क्रिप्टेड स्टोरी के बारे में, जिसको लेकर अभी बवाल हो रहा है। तो ये रही वो चीज जो एलेक्स परेरा ने पोस्ट की है, जिसमें ये लिखा है thirty plus three hundred equals to three. अब इस स्क्रिप्टेड को बहुत सारे लोग ब्रेक डाउन कर रहे हैं, जिधर हर कोई कुछ ना कुछ अलग बोल रहा है, बट सबसे कॉमन जो लोग बिलीव कर रहे हैं वो ये है कि एलेक्स परेरा इधर हिंट दे रहा है कि वो UFC 300 में हेवीवेट डिवीजन में मूव करेगा और ट्रिपल चैंपियन यानी कि हेवीवेट बेल्ट के लिए फाइट करेगा। स्टार्टिंग में मुझे यही लगा, बट फिर मुझे याद आया कि रिसेंटली ही एलेक्स परेरा का इंटरव्यू हुआ था कि वो अभी हेवीवेट डिवीजन के बारे में नहीं सोच रहा है। तो अब ये चीज क्या हो सकती है, तो मुझे तो ये चीज लग रही है कि ये जो थर्टी है ये शो करता है UFC की थर्टीएथ एनिवर्सरी, जो वैसे तो हो चुकी है बट ये पूरा साल रहती है, यानी कि ये रहेगी नेक्स्ट ईयर नवंबर के मंथ तक। ये जो 300 है इसको लेकर तो किसी को डाउट नहीं है क्योंकि ये शो कर रहा है UFC 300 को।
बट इसके बाद ये जो थ्री है जिसको लेकर काफी लोग ये बोल रहे हैं कि ये शो करता है ट्रिपल चैंपियन को, जो पर्सनली मुझे नहीं लगता। जो मुझे लगता है वो ये है कि यहाँ पर एलेक्स परेरा का मतलब है उसकी ट्रिलॉजी फाइट इजराइल अदेसान्या के अगेंस्ट। टोटल इनकी चार फाइट्स हो चुकी हैं, बट UFC में इनकी अभी तक दो फाइट्स हुई हैं, जिधर एलेक्स परेरा एक जीता और फिर उसके बाद इजराइल अदेसान्या जीत गया। और थर्ड फाइट की बात करें तो एलेक्स परेरा इजराइल अदेसान्या को काफी बार कॉल आउट कर चुका है। अब ऑब्वियसली मैं इस चीज के बारे में श्योर नहीं हूं, बट मुझे लगता है कि अगर इजराइल अदेसान्या अपना कमबैक करेगा तो उसके लिए UFC 300 से बड़ी स्टेज और कोई नहीं हो सकती। और जो उसने बोला था कि वो 2027 से पहले नहीं कमबैक करेगा, वो प्रोबेबली एक ट्रोल ही है और डेफिनेटली इजराइल अदेसान्या 2027 से तो पहले ही कमबैक करेगा। तो ओवरऑल इसीलिए मुझे लगता है कि थर्टीएथ एनिवर्सरी UFC 300 और trilogy fight against Israel Adesanya. But what about you guys, तुम्हारे अकॉर्डिंग इसका क्या मीनिंग है? Let me know in the comments. और इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।